यातनाओं के चलते साथ चलने से इनकार करने वाली महिला की उसके ही पति ने हत्या कर दी। बुधवार की रात एमआईडीसी के नीलडोह में इस हत्याकांड की गुत्थी को पुलिस ने टेलर के टैग के आधार पर सुलझाया है। पुलिस ने आरोपी पति सिद्धार्थ भगवान मेश्राम बोरगांव लाखनी भंडारा निवासी को गिरफ्तार किया है।
बुधवार की रात नीलडोह में महिला का शव मिला था। महिला के हाथ पर सिद्धार्थ कूदा हुआ था। सिद्धार्थ महिला का पति अथवा प्रेमी होने का पता चल रहा था। पुलिस को परिसर की खोजबीन करने पर एक ट्रैवल बैग में पैंट, साड़ी, चूड़ी तथा मेकअप रूप बॉक्स मिला था। पैंट पर फ्रेंड्स टेलर लाखनी का टैग लगा था। इसके आधार पर पुलिस लाखनी पहुँची। पुलिस द्वारा पैंट दिखाने पर टेलर ने उसकी सिलाई होने का बताया। सिद्धार्थ के संबंध में पूछने पर टेलर ने रजिस्ट्री देखकर सिद्धार्थ मेश्राम बोरगांव लाखनी अपना ग्राहक होने का बताया। पुलिस जब सिद्धार्थ के घर पहुँची तो उसकी पत्नी शिल्पा से भेंट करने के लिए nagpur जाने का पता चला। पुलिस ने राजीव नगर स्थित शिल्पा के घर पहुँची। उन्होंने शिल्पा का बुधवार दोपहर सिद्धार्थ के साथ जाने के बाद से पता नहीं होने का बताया है। शव देखते ही परिजनों ने शिल्पा की शिनाख्त कर ली। इसके बाद पुलिस ने लाखनी में दबिश देकर सिद्धार्थ को दबोच लिया। शिल्पा की 2014 में मोहगांव झिल्पी के सुनील उमरे के साथ शादी हुई थी। एक साल बाद ही सुनील की दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। शिल्पा नवजात बेटी के साथ मायके आ गई थी। कुछ समय बाद वह शादी के बगैर ही सिद्धार्थ के साथ पत्नी की तरह रहने लगी। कुछ समय से सिद्धार्थ उसे यातनाएँ देने लगा था। एक माह पहले उसके द्वारा मारपीट किए जाने से शिल्पा बेटी के साथ अपने मायके राजीव नगर आ गई थी। 26 जुलाई को वह शिल्पा को लेने आया था। शिल्पा ने साथ चलने से इनकार करते हुए उसे खर्च के लिए रुपए मांगे। सिद्धार्थ विवाह करके चला गया। वह बुधवार को भी दोपहर एक बजे हत्या के इरादे से शिल्पा के घर आया था। उससे बात करने के बहाने निर्जन परिसर में ले गया और वहाँ शिल्पा ने उससे फिर खर्च के लिए रुपए देने को कहा। रुपए देने की बजाय वह विवाद करने लगा। इसी दौरान उसने धारदार हथियार से शिल्पा की हत्या करके फरार हो गया। नौसिखिया होने से उसने अपना बैग झाड़ियों में छोड़ दिया, लेकिन टेलर की टैग ने उसकी पोल खोल दी। कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।